नमस्कार प्रधान मंत्री जी, एशयनेट सुवर्ना न्यूज, एशयनेट न्यूज, कनड़ा प्रभा और एशयनेट न्यूज.com से बात करने के लिए 2014 और 2019 में बहुत डिसाइसिव विक्टरी मिली आपको फिर से आप वही बात कर रहे हैं कि डिसाइसिव विक्टरी इस बार बहुत जरूरी है और आप उसमें इंडिया की ग्रोथ स्टोरी की बात करते हैं ग्रोथ स्टोरी और डिसाइसिव विक्टरी का क्या मेल है? देखिए पहली बात है कि लोगतंत्र में मैं तो चाहूँगा हर एक राजनीतिक दल में एक एस्पिरेशन होना चाहिए कि भई हम चुनाव लड़े लोगों का विष्वास दीते और सत्ता में आकर के हमारे जो उसूल है हमारे जो रूल से जो भी अपने सपने है उसको लागो करने का प्रयास करें तो किसी भी राजनीतिक दल में आकर ये महत्व काक्षा ही नहीं है तो तो फिल लोगतंत्र के लिए ठीक नहीं है तो लोगतंत्र की आवशक्ता है कि सभी राजनीतिक दल जो भी है इनके मन में भाव रहना चाहिए कि वे कभी ने कभी सत्ता में आकर के अपने विचारों के अधरप्रद इसके सेवा करेगी, ये लोक्तंत्री के आवशक्ता होती है, जहां तक BJP का सवाल है, तेकि दोजार चवधा में जब हम आए थे, तब एक पांच-छे दसक का कॉंग्रेस को राज करने का उसर मिला, और शायद उनको कोई विपक्ष जैसा कुछ था ही नहीं, इतना मिडिया भी जही था, और नहीं तनी मिडिया में वाइबरंसी थी, यानि एक प्रकार से उनके लिए ऐसा खुला मैदान था, और देश भी उनके साथ था, क्योंकि आज़ादी के आंदोलन के बाद जो भाव थ कि वो जो चाहते वो देश कर लेता, लेकिन वो मौका घवा दिया, और दीरी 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 डिटॉरेशन पढ़ाया, और उस परिस्थिति बे, देव जार थेरा में, जबकि मेरे पर एक आरोप था इस आदमी को हिंदुस्तान का क्या पता है, इस आदमी को दुनिया का क्या है, यह सारे नकारत्मत मुद्बे होने के बाउजुद्बी, लोगों ने हमें सेवा करने का उफसर दिया, और मैं कह सकता हूँ कि 2014, वो उमीद का कालखंड था, लोगों के दिल में भी उमीद थी, और मेरे मन में भी उमीद थी, कि हम उनकी उमीदों को पूरा करें, और पा सारकार चलाना मतलब मैं सासनной करता हूँ, ज सेवा करता हूँ, सारकार चलाने का मतलब मैं तद बैट करें मोज करें के पक्षमने हूँ, मैं स scheint नागरिक से बहुत ज्यादा मेहनत करने का प्रियास करता हूँ लोगों के लिए लोगों ने बड़े नेकट से हमारी सरकार के कामों को देखा 2014 में उमीद का मातावर्ण था 2019 में येक प्रकार से विश्वास में पलट गया जन सामान्य का इतना विश्वास उसने मेरे भीतर एक नया आत्मो विश्वास भर दिया मुझे लगा कि हम सही दिशा में हैं हम सब के लिए जो काम करने का सब का साथ सब का विश्वास सब का प्रयास का मंत्र लेके चले उसको जमीन पर हम उतार पाए हैं और उसका परणाम ये आया कि 2019 का कालखन एक विश्वास का कालखन रहा और आज जब मैं 2026 में देश्वास के पास गया हूँ तो मेरा 13-14 साल का एक राज्चे के मुख्य मंत्री नाते अनुफो दस साल का प्रधान मंत्री के नाते अनुफो और इसमें किये हुए कामों के आधार पर मैं कह सकता हूँ कि मैं इस बार गारंटी लेके गया हूँ याने कभी उमीद फिर विश्वास और अब गारंटी और जब गारंटी होती है ना तो बहुत बड़ी जिम्मेवारी होती है और बुछे ही लगता है कि आज दुनिया में जो भारत का के परति भरोसा बना है आखिर विश्व ने हिंदुस्तान ने तीस थाल तक अस्थीर सरकारों को देखा है अस्थीर सरकारों ने देश का बहुत बुक्षान किया है विश्व में भी भारत का पूरी तरह देखने का नजरिया भाती एक प्रकार से कोई वैल्य नहीं था लेकिन स्थीर सरकार क्या कर सकती है वो देश के मद्दाताओं ने देखा है और इसलिए मुझे लगता है कि दोजार चोवीस यह चुनाव मोदी नहीं लड़ रहा है बीजेपी नहीं लड़ रही है देश की जनता का इडिशिट्यू है देश की जनता दस साल के अनुभव के अधारप ने ने कर चुकी है और इसलिए यह चुनाव का उस अथ में अत्यत महत्वा है तो अब जगा जगा जा रहे हैं मोदी जी सभाए कर रहे हैं राली कर रहे हैं महूल क्या रहे हैं आपको मैं मैं सार्वाद्यन जीवन में लंबे समय से काम करता हूं मैं संग्रथन का कारिकरता रहा हूं तो मैं महूल को समझ पाता हूं मैं कोई ज्वटीसे नही हूँ, लेकिन उस वाइबरिशन को समझ नहीं हूँ. और उसके आधार पे मैं कह सकता हूं कि मैं जहाँ जहाँ गया हूं. और मैं कोई चुनाओं के समें दोरा करने वाला इंसान नहीं हूँ. मैं हटे में नॉर्मली हर फ्राइडे, सर्टेडे, संडे, कही ने कही जाता हूं सरकार के काम क्वाच करता हूं, वो भी मैं जन्ता के बीच में करता हूं और उसके कार मुझे बदलता हुआ माहोर, उसका मुझे अंदा जाता है और इसने मैं देख रहा हूं कि यह जो एक तरफा वातावर दिख रहा है वो चुनाव डिकलेर होने के बाद पादा नहीं हुआ है यह पिछले दस साल में निरंतर बढ़ता गया है और लोगों का अप्रत्यासित समर्थन दूसरी तरफ, मुझे पताईए सामाने मत्दाता है, आप अगर मत्दाता है तो आप मत्दाता के नाते बोट करने जाएंगे, तो क्या सोचेंगे पहले तो आप सोचेंगे, कि यह देश किसको दे रहा हूं किसके हाथ सुपरत्तर रहा हूं तो आप जो भी लोग दिखते हैं, कम्परिजन करेंगे हैं, फिर अपते कहने ने को देश, उनको सुप्रद कर सकते हैं, तुमका ट्रेकरड़ा है, वो जो बात बताते हैं, और जो करते हैं, उन सब क्या अधार पर एक मन बनता है, दूसरा, उनकी हमारे साथी कौन है, हमारी स प्रवोच क्या है, हमारा एजन्डा क्या है, दूसरे स्टेज पर वो देखता है, औरों के कादना में कैसे रहें, अनुभों कैसा रहा है, वो देखते हैं, दूसरा इस बार के चुनाव का एक सथभाग्या है, कि दोजार चाउदाओं को, कमपरिजन के लिए अफसर बहुत कम करता है, बोई बुरा ही करते थे, मोदी नहीं करता है, आर इसलिए कंपरिजन के बा नतीज चुपरन में, और इसलिए में उन्के आँखों में, पुरेम तो देखता हूँ, आकृशन भी देखता हूँ लेकिन साथ-साथ उनके आँखों ने जीम्मि बारी में देखता उम्मीद से भी कोई कही अनेक गुणा जादा है। गारेंटी, विश्वास गारेंटी, that is the progress. आपकी अभी तक की सरकार, बहुत ही, 2014 से ही है, टोटली एंटी-करप्ट, कभी किसी ने कुछ लांशन लगाया, कभी कुछ लगता नहीं है। अभी जैसे एडी के अरेस्ट्स वगेरा हुए हैं, कई लोग उसके कहते हैं कि मिस्यूज हो रही हैं सेंटेल एजेंसी आपके पोलिटिकल रीजन्स के लिए, अंटी-करप्शन का है प्लांक लेकिन इसके लिए हो रही है, आप उसके बार में क्या कहना चाहेंगे? मैं आपका बहुता भारी हूँ कि अपने इस चीज को अबज़ किया क्योंकि मैं तेरा साल तक एक राज्य में भारी भारी बहुमत के साल सरकार चलाता तो अच्छा आर्थिक रुप से अच्छा राज्य उसमें मैं सेवा करने कमी जाफ्शर मिला और पिखली दस साल से यहा अगर एक है कि इन चीजों में मेरे वैल्यूज हैं तो फिर कोई सरक्रत के भार पहर पहर नहीं रखता है दूसरा मैं प्रारम से मेरा एक आगरा रखा है कि मेरी गवर्मेंट पॉलिसी डिवन होनी चाहिए एड़ो की जब नहीं होना चाहिए ब्लेक एन वाहिट में पॉलि होती है तो किसी भी अफसर को इप संद बर्स का उसर नहीं मिलता है डिस्क्रिमिनेशन का उसर नहीं मिलता है उसको यह मानना पड़ता है कि यह तो भाए जाए या दाए जाए और इसके कारण जो नागरी है उसको भी लगता है यह मेरे हका है मुझे मिलेगा यह मेरे हका है तो उसे विश्वास भी बढ़ता है। दूसरा आपने देखावा का हमने कुछ कदम भी उठाए है। पहले रिकुरॉट्माइट में है। क्लास थी कार्स फोर के लिए साभी इंटर्यू होते थे। अब इंटर्यू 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 होता था। इसके अधर पर अपलाए करें। और कॉंपूटर तहे करेगा कि कौन योग्य लोग है। पहले दोस्व आएंगे कॉंपूटर से उनको ओर दे दो। हो सकता है। दो-चार लोग अमारी अपिक्षा से भी का जाएंगे। लेकिन कम से कम उसको यह तो लगेगा। कि मुझे तो ट्रांसपरेंट से मुका मिलाए। मैं अपनी क्षमता बढ़ा हूं, मैं अपना काम करूँ। और आज उसके करां लोग लेवल पे ऐसी कोई चीज है। अब जैसे इंकम टेक एसस्मेंट सबसे ज़्यादा से काहते रहती थी। करुपशन का अउसर तो नहीं होता है। हमने फेस्लेस कर दिया, टेक्लोलोजी कर दिया। आज मुंबई के फाइल गोहाटी में देखे जाती होगी या। चेने में देखे जाती होगी या। कोची में कि इसको मालूम ही नहीं है। और इसलिए वो मेरिट के आधर पर चीज़े देखता है। तो लोकों के भिस्वास भी बनता है। काम भी शरोग। सर्विसेज में हमने डिजिटल अप्रोच लिया। हम्हं मिनिमाइज करने की कोशिष्ग करने हैं। हमारे जैप पोर्टल के है। अप जैंप पोर्टल पा हिए ह지िस हारकार को जो भी खरीदी करनी मेतों जैंप पोर्टल पे जाए। को पर सपीर्री होती है , एक वालृट्री मिलती है। अब जैसे हम किसी प्रदानमाद्रिने कहा थे एक रुपय भेटे है तो पंदना पैसे जाता है, तो बीच में कोई नको इनको फंजादों खाई जाता है। अब हम डार्क में ट्रांस्फर कर रहे हैं, एक रुपय भेटे हैं, सो पैसा पहुंचता है। तो सामान्य मानमी कोई भी लगता है, मेरे हक्का मुझे मिलेगा। तो उसके करण, अब मुझे बता ही है, कुरान के इतने बड़े संकट में भी देश पुरी तरह सरकार के साथ क्यो रहा। उसको विष्वास था, कि संकट बना आया है, लेकिन यह भी हमारी तार हम महनत करते हैं, तो इसका भायता होता है। तो E.D. और C.B.I. के मिस्यूंस के बारे में कुछ सवाल है उठ रहान हो जी कि कोई भी, अगर माली जे रेल्वे है, रेल्वे में टिकट चेकर का एक पोस्ट है, अब को यह कहें कि यह क्यों चेक करता है टिकर, क्या हम बेहिमान है क्या, क्या हम बेहिमान है क्या, टिकट जाए उसने, वैसे अपने एड़ी बनाया क्यों, C.B.I. क्यों उनका दाइत्व है, सरकार ने अपने राजनेतिक स्वार्त के लिए उनको रोकना नहीं चाहिए, उनको अडंगे नहीं डालने चाहिए, उनको स्वतंतर रूप से काम करना देना चाहिए, जैसे एक टिकर चे क्या किया है? E.D. ने करप्शन के खلاप मामले किये, अब हर परकार कोके होते हैं, रृग्ज माफियां को होते हैं, इसमें सिर्फ तीन परसेंट वो लोग है, जिनका राजनेतिक जीशन है, या राजनेति से जुड़े वोगे, उनको थीन परसेंट, परसेंट वो लोग हैं जो बेईमानी में कहीं कहीं धरे गए हैं, कई अपसर गर गए हैं, कई अपसर जलों में पड़े हैं, इसकी कुई चर्चा ही नहीं करता है, कि अगर देश में करप्शन के खिलाप काम कलने के लिए एक संस्ता को जन्म दिया आपने, वो तो पुरानी सर काम करें तो सवाल पूछना चाहिए, काम करें इसलिए सवाल पूछा जाए, ये लोजिक बढ़ता नहीं, अच्छा, थी परसंट सर्फ हैं, जिनको अभी तक एडी पोंची है, 97 परसंट दूसरा है, दूसरी बात है, परस्टाचार से सर्फ रुप्या पैसा का नहीं होता उसने ब्रिज बना दिया, और कुछ साल में वो ब्रज गीर गया, मुझे बताए कितना भहें का नुक्षान होगा, उसी प्रकार से एक सामाने नागरी, बड़ी महनत करके उसने अपनी एज़म पास की, लेकिन चूग की प्रस्टाचान नहीं कर पा रहा है, क्योंकि उसकी नहीं है, इसलिए उसको हग नहीं मिलता, और कि जिए फालतू बेकते को नोक्री मिल जाती है, यह असंतों जो हैं, वो देश में लंबे तबक तक नहीं चलता है, दूसरा, एडी ने, दो हजार चवदा से पहले, पीये मेले, जिसके अंतर के डीडी ऑपेट करती है, वन था 1,800 से कम उन्होंने केसिस किये थे, अब देखिये, जबकि उनको काम करना था, जबकि उस समय तो सरकार पर बहुत आरोप लग रहे हैं प्रस्टार के, 1,800 किया, दो हजार चवदा के बाद हमने, दस साल में, हमारे सावकार खार में, इडी ने, 5,000 से जादा केसिस किये हैं, यह उसके एफिशेंसी है, उसके एक्टिविटी दिखाता है, दो हजार चवदा से पहले, अल्ली, 84 सर्चिज कंड़ की गई थी, अल्ली 84, इतना बड़ा डिपांटमेंट स्वय पड़ा था, 2014 के बाद, 7,000 सर्चिज हुई हैं, 84 इस तो 7,000, 2014 के पहले, जाने उनके दस साल में, करीप 5,000 करोड रुपीज की प्रोपर्टी एटेच की गई थी, 2014 के बाद, 7,000,000 करोड रुपीज की प्रोपर्टी एटेच की गई है, यह देश की संपत्ती हैं, अम मुझे बताएं, यह E.D. का ट्रेक रकॉर्ड क्या बताता है, E.D. का ट्रेक रकॉर्ड बताता है, एफिसेंसी, बड़े स्केल पर एक्टिविटी, और स्वतन तरुप से, अगर हम देश में करभशान हटाना चाहते हैं, तो आपको जो संस्ता जिस काम के लिए बनी है, उसको आपने काम करने देना चाहिए, पॉलिटीशन होने ऐसी संस्ताव को अंदर अपने टांग नी अड़ानी चाहिए, और इसलिए भले मेरे प्रदानमंत्री हूं, लेकि मेरा कोई हक नहीं बनता है, ति मैं लिडी के काम के अंदर उकावट ढालू. हमारे देश में एक नरेटिव बना दिया गया, बहुत समाहि से, कि भाजपाया ने अपरकास के पार्टी, रियालिटी ये हैं कि भाजपा में सबसे ज़्यादा स्थी हैं, सबसे ज़्यादा स्थी हैं, सबसे ज़्यादा OBC, ये सारे हमारे सबसे ज़्यादा मेरे मिनिस्ट्री में OBC हैं, फिर बना दिया कि भारत अरबन पार्टी हैं, यह तो बहुत ही पुरान पंथी पार्टी है, नया सोची नहीं सकती है, आज डिजिटल मुमेंट का नेत्व तो पुरा कर दुनिया पे कोई करता है, तो बीजेपी रूल भारती जरता पार्टी की सरकार कर रही है, तो यह जो भ्रह्म पहलाए हुए है, वो गलत है, दूसरा, अप तेलंग अना तुप आप तेलंग अना में अमारा जो वोट शेर था, आज हमारा वोट शेर डबल हो चुका है, प्नि Cinc में, से पारलेमेंट के जो इलेक्शन हुए, यह लोगों को जानकारी दीजिया आप, प्निन नाइन्टीन के पारलेमेंट इलेक्सन में साओ ने सि सबसे जादा साउंसत बीजे भी के हैं, 24 भी होगी, और मैं मानता हूँ, ये पहले की तुलनाम है, वाट शर्ते बहुत बढ़ेगा, सीटे भी बहुत बढ़ेगी, ये मैं मानता हूँ, दूसरा, साउंथ में जो सरकारे हैं, उनकी पहचान क्या बद गई है, चाहे कॉंग्रे क्याएफ हो, चाहे डी-मक हो, सब जगा पहचान है, आज हम पुड़ी चेरी में सरकार में हैं, पुड़ी चेरी साउंथ में पता होना चीए, हम सरकार में हैं, और अप अंड़मान निकोबर, हमारा साउंसत जीत करके आता है, जहां पर सब से जादा हमारे साउंध बहुत पर तरियक है, पूरी तरह ये, फैमिली रन सरकारे है, प्रस्थाचार, आकंट प्रस्थाचार है जहीं, अब आप देखे वहां हाल क्या है साउंथ में, कॉंग्रेस की उराज, उत्तर से भाग करके, दक्षिन में आसरे लिया उनोंगे, वाहनार में निकल गए, इस बारू की हलत यह है, कि वो इंतजार कर रहे हैं, कि जैसे ही 26 तारी को वाहनार का पोलिंग हो जाएगा, वे किसी और सिट की गोशना उनके लिए होगी, वो दुसरी सिट की तलास में, ये पक्का लिखके रखिये मेरे शब्द, और मैंने एक बार गोशना के थी पार्लामेंट में, कि उनके बड़े-बड़े नेता, अब लोकसभा लडने वाले नहीं हैं, वो राजसभा में जाएंगे, और मेरे कहने के एक मेहने के बाद, उनके सबसे बड़े नेता को राजसभा से आना पड़ा, लोकसभा छोड़ देनी पड़ी, तो ये पराजे पहने से स्विकार कर ल मेरा अनुस्ठान चल रहा था और जो मैं साउट में अनुस्ठान के समय गया तो मैं देखा कि वहां पर जो लोगों का प्यार में देख रहा था लोगों का विष्वास देख रहा था वो मैं मानता हूं कि अन्प्रुसिडेंट था और मैं पक्का मानता हूं कि जो मीत है वो त भारतिवी जनता पार्टी को सेवा करने का आउसर भी मिलेगा और इस चुनाव में जादा से जादा हमारे प्रतिनीदी समसद में मेरे साथ काम करने के लिए आएंगे वोट शेर तो बहुत ही जादा बढ़ेगा करनाटक से आता हूं मैं और करनाटक के बारे में ही सवाल करनाटक के कॉंग्रेस सरकार इस पर निर्भर है कि उन्होंने फाइप पांच गारेंटी दिये हैं दो हजार रुपए महिलां को जाती है ये सब गारेंटी स्कीम्स फ्री बीज आप कैसे देखते हैं मुदी जी और इ तो सीधी इस ऐसा है कि उनकी क्या मजबूरी है मुझो जाने है निराशा की गर्थ में डुबे हुए राजिदेतिक दल हाथ पर मारने का प्रयास कर रहे हैं मैं बेरी बात मताता हूं तेकि मिजे लंबे अर्शे सक्तिक मेरा पासि इतरा लंबाव है और मेरा अनुबह है कि हम ने कभी भी कि हमारे देश के नागृ को पर कम नहीं आकना चाईग जिए एक बार लाल के लिए से कहा, कि भाई, जो एफॉर कर सकते हो, गैस की सबसेड़ी छोड़ दे, इस देश में एक करोड से ज्यादा लोग आये, जिनों ने गैस की सबसेड़ी छोड़ दी, यानि मेरे देश के लोग, किसी जमें अमसाय कहते हैं, मैं लादमादू साथे निका, खाना छोड़ाथ खाना छोड़ा था, आज भी मेरा देश, मेरे देश के नागरी हमसे जाना देश को प्यार करते हैं, हमसे जाना देश के लिए कर्णे होते हार हैं जिन, हम कम से कम उनको कम ना आके, अब देखिए कोवीड के समय, Iаться Welcome से कोवीड के समय, मैं ने व्पकान पकंळते हैं that आन तंखा बढ़ा तामू तैन मेरी के सांस्थदों अपनी सेलरी छोर दी थी कि यह सारी चीजी है, जो छो प्रेणा देती है यह करीब के हैंड होल्टिं गरीब के हैंड कर लिजा है इस देश के नागरीक देता है और हमारा मोडल है देश के हर नागदरीक को एमपावर करना, गरीबों को विशेस रुप से एमपावरमेंट मिलना चाहिए, और देखे, बहुत सी चीज ऐसे होती है, अब सिस्टेमेटिक जनतापर का बोच कम करने है, सरकार का दाइत्वा है, यह कोई उपकार नहीं है, हमार करीब दो हजार दवाईय मिलती है, करीब तीन सो से जादा मेडिकल एक्विपेंट मिलते हैं, और 80% डिसकाउंट, बनलब आपके परिवार में बुजूर्ग है, और आपके परिवार के बुजूर्ग को अगर महिने का 2000-3000 की दवाई लगती है, तो मर्दमभर के परिवार बहुत बड़ा बजेट पर एक आज 80% डिसकाउंट हो गया, तो उसको भी लगता है महाबब की सेवा कूं का, अब देके बिजली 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 कम करने के लिए, मैंने LED बल्ब योजना लाई, जो LED बल कॉंग्रेस के जमान में 400 रुपे मिलता तो मेरे जमान में 40 प्यान जीरो बिजली बिल, इतने ही नहीं, आगे का कालखन इलेक्टिक वेहिकल का आने बाला है, तो आप सोलर एनर्जी से अपने घर के बिजली का उप्यो करिये, और आपके वेहिकल को भी, आप इलेक्टिक वेहिकल को चार्जिन कर सकते उसी से, इसका मतलब उसका ट्रांस्पो आपके बोज हैं, वो कम करने का लगाता प्रयाथ, और इन सर्पोजेक का प्रजाम क्या है? पहले गरीब हटाओं के नारों पना पात दसक तक सुले हैं, पहली बादेश सुन्दा है कि पचीश करों लोग गरीबी से बहार निकले हैं, यह एंपावर्मेंट से होता है, तेरा देश के सामन्य नागरीग पर ज्यादा बहुसा है, क्योंकि आप जनोशधी किंद्रों पर बोले एक वीडियो देख रहा था मैं, कोई बुजर्ग खड़े होके बोलते हैं, वीडियो कान्फरेंस था पका, पांच हजार रुपए पहले आउशधी का खर चाता था थ या, I am from Kerala and more interested in Kerala, you seem to be more focused in Kerala than previous years and whenever you come to Kerala, you focus on the cooperative sector and the looting of public money, it is, can I expect some actions or? पहली बात है कि भारतियो जरता पांटियो और जनसंग के जमाने से हम पुरे देश की सिवा करना चाहते हैं, देश की हर हिस्से की सिवा करने हैं, राजनिति फाइदा हो वहां करो काम, राजनिति फाइदा न हो वहां न करो काम, यह हमारे से जनाद नहीं हैं, 1967 में, का सबसे बड़ा रास्ट्री अदिवेशन केरल में हूब था हम में हम हमारे लिए केरे शब्त आ पृंप делать मेड़ान है यह नई है मारी लिए केरल भी बाई सेवा खेत्र हैं और हम सेवा करते है और हम comment हमारे सैंक्रो horaताओं को बुणियों है पौन जिया गया है है अभी वहाँ सेवा, माभारती की सेवा करने के भाव से कर रहे हैं, और लेप की कैडरक पर अदानतों ने सजाएं फर्माई हैं हमारे लोगों के हत्त्याओं के इखलाब, कई लोगों के जेल में हैं, तो उसके बावजिकों हम हमारे लिए कच्छो या गोहाती, कश्मीर हो या आपने देखा होगा त्रीपुरा किसी जमाने में लेप तीन चार दसक तक उनकाफ जैसे भीजेपी आई तो लोगों को पता चला भी यह तो नूटते थे ते ते पोरा में भीजेपी तना अच्छा काम करें लोगों के और बार बार बीजेपी अब टीपुरा में लोग जीता नहीं लगे हैं वैसा ही बंगा केरल के अंदर इतना प्रस्टाचार की गंद भरी पड़ी हैं लेकिन एको सिस्टेम ऐसी बनाई हुई है कि कोई चीज बाहर आने नहीं देते हैं और इसलिए इस चुनाव में जब गया है मैं कोपरेटिव को लेकर के इसलिए बोला हूं कि यह सामान्य मानवी के साथ बहुत बड़ा क्राइम है इसको माप नहीं किया जा सकत गरी परिवार बैंक पैसा रखता है तो उसको लगता है चलो ब्याज यहां जाधा मिलेगा तो उसको लगता है कि पैसे रखता हूं तो बेटी बड़ी होगी तो शादी करवा लोगा और बड़ी महनत से वो कमा करके उसके पैसा रखता है फीशर में के पैसे हैं किसान के प जो पुरी तरह एक लेप्टिस्ट लोग चलाते हैं और करीब एक राक करोड रुपया केरल केस गरीबों का सामयने मानवी का उसमें पड़ा हुआ है अब आप उसमें देखिये किनों ने क्या किया उसके संचानज करने वालों ने उनके पैसों की चींता नहीं की बड़ी बड अब एक बैंक में हमने जो तारवाई की तो उसमें करीम नब्य करोड रुपय हमने एटेच किया है और बैने भी ले रहा हूं कि यह जो नब्य करोड रुपी है जिनके पैसे बैंक में थे इनको वापिस कैसे मिले मैंने एडी से भी आगए कि हम देना शुरू करें और जो हमने अब तक सेवंटीन थाउजन करोड रुपीस जो इस प्रकार से पकड़े थे वो सम्मंदिच जिसका था उसको बापिस क्या है सेवंटीन थाउजन करोड रुपीस और इसलिए मैं तेन सो बैंक का जो गफला इनो रखिया है अर्बो ख्रबो रुपया की ए जो एक है और मेरे लिए चुनाव का मुदा नहीं है मैं सामान्य मानवी की जीवन का मुदा है जी दर इसलिए लौट अफ डिसकेशन बिविन दिस नौर्ट साउथ डिवाइड अट इसलिए अलएज़ एड़ एड़ सेंट्रल गावर्नमेंट इस शोएं एस्टेप मधर तो सप्रेट नेशन करने की पहली बात है कि हम सब माभारती के कल्याड के लिए हम सब का दाइत्व हैं चाहराजय सरकार हो कहें मरसरका हो एक सो चालीस करोर देश वाज़ियों के हमारा जिम्मा है व्यवस्ता के लिए अलग-अलग लोगों को अलग-अलग काम मिले हैं लेक हम सब का लक्ष भारत सरकार का भी लक्ष यह होना चाहिए कि केरल के भी किसी गाओं के व्यक्तिकों सुविधा के लिए जो योजरा बढ़नी चाहिए इसको मिलना चाहिए काना टका के भी किसी व्यक्तिकों लाभ मिलना चाहिए तो मिलना चाहिए तो यह हमारी मुलुभू संभीधान का स्पिरीट यही है हमको, आप मुझे बताइए हमाले से नदिया निकल रही है और हमाले की जो राज्य है, वो कह दे कि पानी कहीं कोई मालिक नहीं है, तो मेरी मालिकी है तो देश चलेगा क्या कोईला की खदाने हमारी एक स्थान पर है और हम कह दे, कि आम मुझे हां से कोईला बाहर नहीं जाएगा तो और राज्य अंदेरे में डूग जाएगा और नहीं जाएगा यह सोच ठीक नहीं है जी यह संपत्ती सब देश की है कोई हम उसमें से मालिक नहीं दूसरी बात है यह व्यवस्थाएं सम्विधान में निर्धारिक नियम से चलती है कोई सरकार आपकर कर और अपनी मर्जे से नहीं करती है दो जब फोर्टीन फाइनास कमिशन आया उसने ऐसा बड़ा जबरदस निर्डे किया पहले थर्टी टू परसें डिवलुशन था उन्होंने फोर्टी टू कर दिया अब सब तरत से मेरे दबावतासोब फोर्टी टू करी निह सकते है देस चल निह सकता है आप सरकार चलानी पाऊ़गे फैल हो जाऊगे और सरकार को हक है उसमें से 10 में से 5 चीजे लेनी तीन लेनी, दो लेनी, दसों दस लेनी, औुख लेनी, न लेनी, सरकार के पास अधिकार है, पार्लामेन को अधिकार है. लिगिन जब मेरे सामना है मैंने का जानता हूं अफषरोने कारण साबी तो भूत मुश्किल होगा भारत सरकार चला रही मुश्किल होगा इतरा डिवेलुशन हो जाएका मैंने का जी नहीं इस मेरा प्रारंब है मुझे राज्यों को परवरोसा है राज्य भी अच्छा कानवद राज्यों के पास और हमने 32 का 42 वैसा का वैसा पाइनास कमिशन के रिपोर्ट को स्विकार गिया अब युपिये के कालखंड में मनमान सिंग जी जब थे और रिमोर सरकार चलती थी तब करना टका को डिवेलुशन का दस साल में अस्य हजार करोपय मिले थी हमारी सरकार ने करीब करीब तीन लाग करोड रुपी दिये हैं केरला युपिये के समय फोटी सिक्स थाउजन करोड रुपी दिये गये थे हमारी सरकार ने वन लाग फिप्टी थाउजन करोड रुपी दिये हैं अब यह आखड़े तो बताते हैं, तमिल नाड़ू, यूपिय के समय तमिल नाड़ू को 95,000 रुपी, तब कि वो सरकावे पार्टनर थे, ये टेरर वाले के सरकार में दिली में पार्टनर थे, हम नहीं बैटे थे, वो बैटे थे, उस समय करीब 95,000 करोड रुपय तमिल नाड को मिला है, ये आखड़े बताते हैं, कि ये जूट फलाया जा रहा है, राजनिती स्वार्त के लिए नफ्रत का वातान पदा किया जा रहा है, कोई भी जिम और दुरुभांग ये हैं, कि कॉंग्रेस पार्टी ऐसे लोगों के साथ बैठी है, जो नेश्नल पार्टी है, जो पांचे दसक तक देश चला चुकी है, और ऐसी हरकते और ऐसी गंदी प्रभुतियों में हिस्सेदार बन गई है, अभी जिस तरह बात की आपने संझाया की फेलाया जा रहा है, वो इस्ट वेस्ट डिवाइट की आजकल बहुत ही जादा बात होने लग गई, आपने देखा है करनाटका में, एक MP ने तो खड़े होके कुछ कहा, जैसे की देश के बटवारे की बात होने लगती है, आप इस तरह के बिलकुल अजीब सी और इन सब चीजों को कैसे देखते हैं, how do you want to handle such strange comments that people make? पहली बात है, देश के राजनेतिक दल भारत के संविधान को संवर्पित होने चाहिए, और भारत का संविधान हम सब को देश की एक्ता और अखंड़त्त का डाइत्व देती है, अगर कोई इस प्रकार से प्रूति करता है, उसको उस राजनेतिक दलों ने बड़ी गंभीर प्रकार से लेना चाहिए, और कभी-कभी लगता है कि एक वो एकाज बार बोल गया, ये जो बीज है न, पता नहीं कब कौन सी ताका तहा करके उसको खाद पानी डाल करके बटर बुख से बना देंगे, तो तत्कानिक स्वात के लिए ऐसी भाष्णा से बचना चाहिए, ऐस से इरादों से बचना चाहिए, और ये देश को बहुत बढ़ा हुजा है, कोई भी सरकार रहे है, ये भासा कभी भी लाब ने करेगी, मैं जब गुजरात में था, मेरे साथ बहुत से अन्याय होते थे, के अंदर सरकार से, हर प्रकार के अन्याय हुए थे, लेकिन मेरा एक ह मंत्र रहता था और पब्लीक ली रहता था, भारत के विकास के लिए गुजरात का विकास, हम सब मिल करके इस देश को बहुत आगे बढ़ाना है, तो इसमें हमने कोई कॉप्रोमेट नहीं करना चीज़ है, और करनाटक में सूखा पढ़ा है सर, ऐसे मामले अब सुप्रीम क ये हमारे समय से नहीं, लंबे अर्से से कुछ विवस्ताएं निर्धारित हो चुकी है, तेकि कोई भी आपदा उसको लाइट नहीं लेना चाहिए, किसी भी इराके में आपदा हो, कलेमिटी हो, उसको अत्यन सम्वेदन सिलता के साथ गंभीरता से लेना चाहिए, और ये न सोचना चाहिए कि महां की सरकार है भुकतेगी, जी नहीं, आपदा आती है, कलिमिटी आती है, तो सरकार तो बाद में सबसे पहले नागरीक परेशान होता है, और हम सब पा जिम्यवार नागरीकों के प्रती है, और इसलिए ये राजनिती खेल का मैदानी ही नहीं होना नही जाहिए, ये अत्यन संबेदन सिये, दूसरा प्दधी क्या है, SDRF, 900 करोर रुपय का फन, ऐसी कलिमिटी के लिए, केंद्र सरकार का हिस्सा, समय पर उनको जाँ चुका है, ये कोई बखाया नहीं है, दूसरा, एक इंटर मिनिस्ट्रियल टीम, जब ये सी विशिश कलिमिट आती है, चाहिए बहुत बारा जाएं, या चाहिए ड्राउट हो, या चाहिए और बात हो, तो वो एक इंटर मिनिस्ट्रियल टीम होती है, जो भी सभी सरकारों के परमपरा है, कोई मेरी सरकार के परमपरा है, वो वहाँ जाती है, फट्केड एरिया में जाती है, उसका एपना पिटिशन देती हैं, फिर ये चमिटी होती हैं, जिसमें पुलिटिशन नहीं होते हैं, प्रोफेशनल होते हैं, बेमिल करके जायजा लेते हैं, अगर ऐसी बिशनिस्ट परितिशिया यह जो नौगाउड के उपराण भी को जरूत है, तो उसको दिया जाता हैं, बारत लेकिन राजनीती खत्यार के फाइदा ले गए, आजकल फैशन हो गई है, सुप्रीम कोट में जाकर काड़ने डालतो, अब के रहल के लोग गए थे, कैसी उनको डांट पड़ी है, कैसी बेज़ेती हो गई, सुप्रीम कोट ने कैसा उनको लताट दिया, अब ये पोलिटिकल म में लोकों के सामने रखना चाहिए, ताकि देश का नुक्सान ना हो, ना भारत सरकार के भलाई के लिए करना चाहिए, ना राज्य सरकार के भलाई के लिए करना चाहिए, लोकों की भलाई के लिए सच्चे तराजू से तोल करकर रखना चाहिए, बहुत जादा आजकल बात भाद बखान थाद। मैं जड़ने इनको पूछा उन्हीं पूछा घात। अजब शरकारे चलानल इका जिनको अनुवव है। दुनिया के दुश्मन देश भी हो ना तोस्ट्राइल कंट्री हो विरोधी कंट्री हो वहाँ भी जो हमारे मिशन्स होते हैं ना उन मिशन के पूरी चिंता वो रिस्पेक्टिव कंट्री करती है, उनकी सुरक्षा, उनकी ववस्ता सब, उनको कोई दिकत नायच के लिए पूरी ववस्ता करती है, दुश्मन देश के यहां भी भी हमारे देश के एंबेसेडर को या हमारी टीम को उतना ही सुरक्षा सम्मान यह तो मेरा देश है, मेरे राज्य है, और संविधान द्वारा निर्वित गवर्नर की पोश्ट है, क्या उसका मान, सम्मान, मरियादा, उन राज्य सरकारों का धाहित पो नहीं है, यह कैसे चलेगा, अब आप कर्पना कीजिए, कि केरल के गवर्नर एरपोर्ट जा रहे हैं, और लेप के साथी मिलकर उनको सामने हुर्दन कर दे, यह क्या शोभा देता है क्या उनकी सरकारों को, मुझे तो कभी मैंने किसी अख़बार में कहीं कॉलम पड़ा, मुझे हमारी गवर्नर साब तो बेचारे बहुत सहन करते हैं, यह बोलते नहीं है, लेकिन आरिफ साब को जो उनकी यहां बजेटरी प्रविजन का पैसा मिलना चाहिए, उनकी आना बन करवा दिया तक के रखने, गवर्नर के हाँ, अब आप कल उट करके इतने गुस्से में आ जाएंगे, पुल्ट करका, उनकी लाइट बिजरी सब बन करते हैं, क्या होगा, मुझे आद है, महारा से अब मुझे बताईगे, गवर्नर का घर, तमिलारुबे, उनके राजभावन के बहार बं फूटे, पैटल बं प्रेका जाए, क्या राज्य सरकार यह शोभा देता है, क्या, और संवेधान पदो की जो सेंटिटी होती है, वो बनाए रखनी चाहिए, मैं तो राज मे रहा पाते हैं, और यह सानो से चलता है, अब आज सहन नहीं कर पाते हैं, अचा गलत होगा वो तो उसका समयदानिक पतपर है, उसका दाइक भाह हो, करेगा अपना निजिमेबारी. Yeah, seeking your attention to Kerala back again. BJP is trying hard to get a foothold in Kerala, and for the last 10 years you are also focusing on Kerala, but it is very difficult to get a terrain there. Why is it so difficult? What are the challenges? पहली बात है, कि चुनाव में क्या होता है, इसके आधार पर हमारी पार्टी सेवा नहीं कर पारियसा नहीं है. आप देख लिए पिछले दिनों, जब भी केरल में कलमेटी जाई, सरवाधीक लोग अकर मादान में रहकर के काम किया, तो हमारे लोगों ने क्या किया है. और इसलिए आस्थिती है कि केरल में लेप की जमीन खिसक रही है, और वहाँ की जनता को पता चल रहा है, कि ये वहाँ के मतदाताओं के हाँ में धूल जो की जा रही है, LDF, UDF इखटा हो तमिलनाडु में, LDF, UDF आमने सामने लड़ते हो केरल में, अब ये शानेर तमिलनाड में खबर देगा, लड़ रहे हैं, तो लोगों का विश्वा तूर जाता है, 2011 विदानसभा चुनाव एंडिये को 6% वोट मिला था, 2014 के बाद लोगसभा, विदानसभा, लोकल बोड़ी हर चुनाव में, BJP को करीब करीब 15-15% वोट मिल रहा है, बटलब हम लगातार प्रग और मैं मानता हूं कि गूड गवरननस और नेरेटिव मिसिंफरमेशन इसके बीच में लड़ाई है, इन्हों ने अब हवा बना दी थी, कोविड में बहुत सबल पागी, और सबसे जादा लोग महां बरे, फेल गए, तो आप मीडिया को कंट्रोल करके, हवा पहला दोगे, इसे दीचे की स्थितिया सुधरती नहीं है जी. BJP is trying to reach out to the Christian minority in Kerala, but it is not getting the desired levels. The first thing is, that самнет भारती जनसंग, भारती जरता पार्ती हम समाज के सभी वर्गों को साथ लेकर के चलने वाली पार्टी हम साइदान्ती ग्रुप से, समाज के सभी वर्गों को साथ लेकर के चलना, ये हमारा मुर्भूत सिद्धान्त है, अब देकी, गोवा में है, कई भस्षकों स हमारी सरकार चल रही है लगातार सरकार चल रही है और वो किश्चन कौमिलिट्री के मदद सही चल रही है उनके सहयोग सही चल रही है अज नौर्थ इसमें देखिए नौर्थ इसमें हमारी जितनी सरकारे हैं वो जादा कर हमारे मुख्यमंत्री या तो इसाई हैं हमारे मंत्र मंदर के अंद इसामाज सबसे हैं, यह तो इसाई समाज ही तुम हा है również potato सबस्यादा , शोट सबस्कंज में बढरे इसलिए कृष्ञियन समाज का हमारे साहियोग, आयूस अरोप मैं कृष्ञा नहीं लगा सकता हूं, हमारे प्रहत्न हम टाल करने अब कर रहे हैं, अब केरला में है, बूट से लेकर राष्ट्रे स्थर तक हमारी लेडर्सिप में, कृष्टियन सहादी हैं, कृष्टियन लीडर्स बीशफ्स शायद साल में पांच छे बार मेरे जलना होता है, मेरे हां कृष्मस भी मैं बड़ा अच्छा फेस्टिवल करता ह लड़ी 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 के जूट से, कृृ्ष्टियन कॉम्मुनिटी तंग अगई हैं और मेरे पांज आकर वो उनी की शिकाच करते हैं, बले हमारे चर्चों के बीच में इनी लड़ा ही कर वा दी है, हमारी चर्च की प्रॉपर्टि को इतना सं अगई हैं, हमारे मुशिह से, जिझे रहा हैं, और में इतनी मुशिवत में वा चर्च जी रहा है, उनकी मुसिवते में देख रहा हूँ आम स्की चिंता कर दे हैं, अब जैसे फिचर मैं थैंरे, मैंने अगआ लग फिचर्जार रिपर्ट्रमेंटायां हैं, ता कि हमारे उनको मोरन टेक्नोलोजी का फाइदा मिला है। और इकोनोमी का जो मेरा शेत्र है, उसमें भी उस समाज के काफी लोकों को फाइदा होने की संबावना है। अच्छा कृस्चन संब्धाय का स्वास्त और स्विक्षा क्षेत्रों से ग्यारा जुड़ा रहा है। अच्छा मैं वेटिकन गया तो, हुली पोप को मिलने गया था, बड़ी लंबी चर्चा हुई जी, और उनको मेरी सरकार के कामों की कापी जानकरिया थी, कापी विश्यों पर गा, और बहुत से मुद्धों में हम बाड पर थे, और मैंने तो उनसे कहां गा, भारत आये, मैंने पर आये पर आये थे, और रहे थे, और अगली साल वो अपना कारकम बनाई लए. And the Congress and the UDF allege that you are going soft with CM Panarayvijjain and his family, especially in the case of gold smuggling, your response? Aisa hai, कि हमारा मुदी का soft होना या hard होने का कोई मतलबी नही है, ये काम institutions करती है, स्वतन तर रूपसे करती है, और न मेरी सरकान ने, न प्रधान मंत्री ने ऐसी चीजों मैं टांग अडानी चाहिए, ये मेरा सिद्धात है. जहां तक Congress और Communist का सवाल है, मैं कहता हूँ, ये एक ही सिक्य के दो पहलू है, ये कोई अलग है ये ब्रश्चार चार में डुबी पिनराई सरकार को हमने हमेशा बेनकाम किया है, मेरे उनीट ने किया है, हमने भी किया है, क्योंकि? अब देखे, पंदरा एर्टूल का भाशन, CMRL के साथ सौदे का मुद्दा उठाया, हमने डिटेल में उठाया, गोल्ड स्मगलिंग मामले में, CM Office के और हमने बल्कुल इशारा किया, साब साब बता दिया, क्यों, Communist Party, दो बुराइयों के उस पर कभी पहचान नहीं थी, नब परिवारबाद का आरोप होता था, Communist Party पे, नब प्रस्थाचर का आरोप होता था, आज इन दोनों में केरल कॉम्मिनिस पार्टी औरों को भी उनने पीछे छोड़ दिया है यानि बिहार के कुछ राज लेता है उससे भी बुरा हाल परिवारबाद का केरल के कॉम्मिनिस पार्टी में दिखता है उससे भी बुरा हाल देता है अब देखिए CPM ने कोपरेटिव बैंक को लूटा है उसको बेदकाब करने का काम हमने ही किया है और आने वाले दिनों में भी लोगों को न्याई दिलाने के लिए हम बरपूर के आगे और कॉंग्रेज केरला में बोलेगी इन्हे जेल डालो और अकर में जेल डालोगा तो इदिली आकर के बयान करंगे कि देखिए राजनेतर का प्रते विंडिक्टिव है अब ये दो प्रकार की बाते करने वाले लोकों को देश कभी स्विकार ने कर सकता है जे प्रकार की अप्रेज करने प्रकार के बाते है पहली बात है को फोटो गरत का भीशा है जे सवाल है उसका नाम प्यमावास योजना नाम का सवाल है उसका एक लोगो होता है ताकि उसका आइडेंटिटी हो बजेट जो भारत सरकार का बनता है वो बजेट संसक पारिद करती है योजना स्कीम उनके नाम पर पारिद करती है अगर आप वहाँ नाम बदल देंगे तो यहां मेरे पास औरिट रिपोर निकलेगा कि प्यरन में प्यमावास ही नहीं आपके पैसे कैसे दे दिये तो मैं CAG को क्या रिपोर्ट दूँगा बज़ बताईए मेरी जिम्मवारी है कि मुझे पार्लामेंट ने जो पैसा खर्च करने का हक दिया है वो मैं भही खर्च करूँगा क्योंकि CAG औरिट करेगा तो हम स्कीम में कोई हमारे नाम के लिए नहीं कह रहे जिस नाम से स्कीम बनती है और यहां किसी ब्यक्ति का नाम नहीं है PM तो कोई भी PM जैसे प्रदान मुन्तिर गाम सरड़की होजना जब अटल जी की सरकारती तब बनी उसके बाद मनमोन सिंग जी की सरकार आई तो अभी प्रदान में तरी गाम सड़गी होतना रही, कोई जरूत नहीं थी बदलने, तो ये प्येम कोई व्यक्ति नहीं है, एक व्यवस्था है, उसको भी अगर विरोध करेंगे, तो इसका मडलब आपका नफरत काव और निराश्या का तत्पक इता दूर है, अच्छा स्टीकर लगा देने से क्या फाइदा है, ये क्या, क्यो तनाव पैदा करते हैं, राजय सरकारों को पास 42% डिवलुशन मिला हुआ है, वो अपनी योजना चला हैं, कोन मना करता है, और इसलिए हमारे कोपरेटिव फैडरिलिजम दोनों की जिम्मेवारी होती है, अब करल को लगता है कि इन जिम्मेवारी को नहीं जिवाएंगे, ये ये यू है कॉंसे बताईए, हमने आईश्मान आरो के मंदीर, ये ये योजना बनाईए, बजेट से हमको उस काम के लिए पैसा मिलाव हुआ है, अब केरल ने कहती हम मंदीर नहीं लिखेंगे, मंदीर का मदलब पूजागर नहीं है जी, आप मेरे हाँ बड़ोगा में जाएए, हाई कॉट को वहाँ कॉट जो हैं, उसको नियाए मंदीर कहते हैं, हमार यह पहले जो बच्चे को जाते हैं, प्री प्रीमरी, तो बाल मंदीर बोलते थे, अब बाल मंदीर को वर्षिप के अथ्थान थोड़ा है, तो यह आरोगे मंदीर कहां तो सापान नहीं तर्मिल रोड़ोदीर, वो कहते हम नहीं करेंगे, अब यह तरीका जो है, वो नफरत का वातावरण है, वो उचित नहीं है. You are concentrating on bettering the relationship with the Middle East, and many of the Middle East countries have honored you. Why it has happened never earlier? देखिए देश का दुरभागे रहा के पिछली सरकारों ने हमारे वेस्ट एशिया के साथ जो सम्मंदों को मजूद करना चाहिए, उसकी दिशा में कभी ध्यान नहीं दिया, हम दो ही काम करते थे, एक और इंपॉर्ट करते थे, और सस्ते मैंपावर को मद्दूरी के लिए एक्सपॉर्ट करते थे, अब ये कोई समधारी का काम नहीं था, आज हमारा रस्ता बहुत ही मजबूत है, और सेलर बायर से जूड निकल करके, एक कॉम्प्रिहंसिव डपनेमेंट के बार जा रहा है, अब हमारा व्येए के साथ हमारा ट्रेड अगरिमेंट हुआ है, अब मल्टी डाइमिनिशनल एक्टिविटी यह हम आज कर रहे है, आज टेक्नोलोजी और सर्विसिज भी हम एक्सपॉर्ट कर रहे हैं, तो देख आपके एजुकेशन सक्ड़ा, अब हमारा व्युवर्सिटी बहां काम करने लगी है, अब हमारा सम्झयता हुआ है, फूट प्रोसेजिंग में लोगो यह इन्वेश्मेंट करने के तेहर हुए, त्वेंटी फिप्टीन में मैं यही का दौरा किया था, प्रदानमंतिय बनने के भार्द, आप जानकर के चौक जाएंगे, कि क्या हिजद रहेगी, उनको क्या संभान मिलेगा, उनको क्या हक मिलेगा, तो मेरे दिल में एक दर्थ था कि जहां मेरे के भाई इतनी साधी संख्या में काम कर रहे हैं, मैं उनकी ख़पर पूछने के लिए जाओंगा, और मैं गया, और पिछले दस साल में, मैं तेरा बार म क्योंकि मैं मानता हूं कि इससे हमारे लोको आप जब जब कोविड के समय वहां से लोग भाग रहे थे यह सभी देशों के लोगों ने मुझे मैसेज किया कि मोदी जी यह हमारे ही भाई है आप चिंता मत कीजे कोविड में हम उनकी केर करें गे और इन सभी देशों ने जब हम हमारे देश में कोविड के लोगों के कारते थे वैसी केर की तो समंधों के इलाब मेरे देश के नागरीकों को मिलना चाहिए और मैं दे रहा हूं अब देखे यह में बहुत भारी बंबारी चल तए बहुत बड़ी मात्रा में हमारे लोग ते मुझे पाँ जार लोगों के ता यह संबंध थे ना तो मैं बंबारी को रुक्वाने में साफाल हुआ और उस समय में उनको लेकर के बापिस आया ट्वेंटी ट्री में सुडान में भारती नागरीक दो और वो तो वहां आंतरी कुछ से दो फोर्से लिड रहे थे उनको हम निकाल करके साओ इलों में हमा आठ सो पचास लोगों को उन्हों ने बरी कर दिया वह वाफिस हिंदुस्तान में आगए अपने परिबार के साथ रह रहे है कतर में आठ नेभी वेटरन्स को फासी हुई थी मैं बहां के राजा का अभारी हूँ को उन्हों ने पार्ण किया तो हमारे समंधों की ताकत होती मैं मानता हूँ कि हमें हब देखिये ह हास यात्रा मैंने साओदी क्राउद पिर्स फी समय थे आयै तो मैंने उनसे कहा मैंने अग हमार ये जनसंक्य बहुत है हमारे मुस्लिम भाई भेन को हज के लिए ये कोटा बढ़ाई मेरी रिक्वेस्ट पर हुन रखा दिया ये ये में वहा के भारती नसमुदाई कि मंदिर बनाने के इछा थी मैं ये ये को रिक्वेस्ट की कि हमारे लोग मंदिर बनाना चाहते हैं सरफ जमीन चाहिए इजाज़ चाहिए उन्होंने है मैं लागते हैं जो भी मदद कर सकते हैं स्विदा की और भवय मंदिर आज इजु रिये में बन गया वीaran बन गया होग भव लोग लोग वहाँ दर ये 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 आतरा कर न कानने जाता है अभी मुषे ऑल हम्रोड़ आर करने जाते हैं बंदामान गया हँटन रहाज ए भार आड़ीश करोर म mira हमारा इतना समंद बना है। और उसका लाव सब्से ज़्या लाव के भाई-बेन को मिल रहा है। समंद तो दिका देते है पोई आपकर भाई भूलता है कोई आपको फैमिली मेमर ऐसे मिश्थ कितने मुश्किल होते हैं, क्योंकि मेरा रुची क्राइम रिपोर्टिंग में है, एक्स्टरन इंटरनल डिफेंस में होता है, देखते हैं सब उकरेन से बच्चा आ रहे तो बात करते थे, कैसे आये, वो बोलते हैं बस तिरंगा दिखाये और छोड़ दिये हमें, मिशन बहुत मुश्किल मिशन होते हैं आज भारत की एक्रेडिबिलिटी है, दुनिया भारत को विष्व बंधु के तार पर अने फिल कर रही हैं, शिर्फ शब्दों नहीं भाव से फिल कर रही हैं, और किसी भी संकट के सब हैं, भारत हमेशा फिस्व रिस्पॉंडर रहा हैं, अब मैं यहीं काईरी उपरेशन मेरे करनाटका के सब से लोग महां थे, सुडान से मुझे लाना का, उनको हक्की पिक्की बलते हैं, उन सब को हम लेकर के आए जी, और वो तो वेचारे ऐसा काम करते थे महनत का, कि उनके लिए तो अगर रोजी रोटी बंध हो जाए तो क्या खाना वो भी मुश्कर था, हमने पूरी तरह बदल दिया है, हमने हमारे नीती में हमारे डायस्पुरा को भी उत्रही महत्पत दिया है, जितने की हमारे डायस्पुरा की ताकत है, उसको हमने जोडना चाहिए, डायस्पुरा में कोई भी संकट हो, हम कहते हैं भी पास्पॉट का रंग कोई भी होगा, म और फॉरें पलिची के हिसा ही नहीं था जी लोग अपना नसीब अपना जाने वह पुछ करके थोड़े गए थे यह भावता पुराणी सरकार होगा। मैं काता हुने वह गया है अब मेरा काम है मैं इसकी चिंता करूँगा। और हम एंड टो एंड प्लानिंग करके चलते हैं। आसे नहीं चलते हैं। दूसरे देशों को लोग भी हमारी क्रेडिबिल्टी इतनी हैं। एक बार तिरंगा लेके चल पड़े ना बारतमा तक जय बोले तो कोई पुस्तानी किस देश का नागरी है उसको धाने ज़ता है। 2015 मैं यमन संकट हो साओधी किंग से बाद की और हजारों लोकों को बापिष लाने का काम। अबने का उकरेंस अंकट अब तो अभी वी ताजी बात है लोग जानते हैं। शाइड किसी कहीं पर एक कंडिडेट को चुनाओ के लिए जो डिपोजेट देनी थी। तो उकरेंस में जो बच्चे वापिस आये थे। उन्होंने खट्थे करके उनको पैसा दिया। तो ये अब देगे आपको मालूम होगा शाइड के लोगों को मालूम होगा। अब दिप्लोमेटिक, ठीकने, भलाने हर कोशिच की और बहुर लंबे समय के बाद उनको वापिस लाइए ह। जिंदा वापिस लाइए। एक बंगाल की बेटी अफगानिस्तान में काम करती इसाइयो के लिए जुड जिसुजागर के उसका अपरोन हो गया था अब एक बेटी का आपरोन हो तो तो तहर को चिंता रहती है, हमारे लीवी चिंता थी, पतानीस के ताथ क्या होगा। महिनों तक वातंगवादियों के कब जो बे रही। हमने हर प्रकार के हमारे समंदों का उपयोग किया, हम उसको स्वरक्षित घर लेकर के आ गए। मैंने का आपके भाई अज दिली पहुंच जाएंगे तो मानने को तयार नहीं थी, तब तक हमने सिक्रेट रखा था, तो मानने को तयार नहीं थी, कि अब तो हम तो चोच रही तब तो जिंदा कभी आई गाई नहीं तो ये जो संबंध है, उसको अपयोग हम अपने व्यक् मेरे साथ खड़ा है, ये बहुत ज़रूरी होता है जी, हैले हम सोचते थे विदेश नीती से आम आदमी का कुछ लेना देना नहीं है, सोच ऐसा रहे तो हम से क्या लेना देना हूँ, अब समझ में आ रहा है कि, हाँ, हम उनको समझ आ रहा है जी, हम जिस किसी देश के साथ क साम करना तो कर सकता है, ऑफिशली, और ये एक प्रकार से हर सामानी वक्त को अपरचुनेटी मिल रही है जी, तो इस कॉमन में के लिए होता है, हिल्थ केर के ऊपर वापस आपने काफी बात करी, बहुत बड़ा मुदा है फॉर दी मिडल क्लास और आपने बहुत कुछ किया है, आर ये साटिस्फाइड विष्ट? कभी संतोस की बात कहना ही बत, कि बहुत कुछ कर रहा है, तेके जहां तक हेल्थ का सवाल है, गड़ी परिवारों तरक, क्वालिटी हेल्थ केर की पहुँच, इम्रेली बहुत महत्मा पोड़ा है, भारत में दुनिया की सबसे बड़ी स्वात्विमा योजना, आईश्मान साथ करोर से अधिक लोगों को बेश ट्रिट्मेंट अच्छ से अच्छी होस्पिसल में, और मालीजे केरल का विक्ती है, एम्रेबाद गया, वहां बिबार हो गया, तो सरफ उसको मोदी का कार दिखाना है, उसको वहां ट्रिट्मेंट मिल जाएगी, उसके रिस्तेदार पैसे लेकर आएफ ट्रिट्मेंट होगा इसा नहीं है, और आउट अपोकेट, पहले अमार यह बहुत खर्च होता था, सामन्य नागरी का, 2014-15 में एभरेज, 62 परसंट खर्च, आउट अट अगया हरे को अपने जेव से हल्टी लिए खर्च कहर्च कहर्च कहर्च, 62 हो गया है, बटले भी यह बहुस्ता है, विक्सेत होई है, सुईधा भी है, 2014-15 में हेल्ट सेक्टर पर पर केपिटाल, भारत सरकार का जो बजेट खर्च होता था, वो 1100 रुपीज होता था, आज हेल्ट सेक्टर का पर केपिटा खर्च करीब करीब दो गुना हमने कर दिया है, आईश्मान भारत से लाभारतियों के सबा लाग करोड रुपे बचे हैं, देश के नागरिकों के, क्योंकि सरकार ने खर्चा किया, इससे ज्यादा कभी कभी परिवार में भुजूरू लोग है बताते नहीं कि मैं बिमारू क्यों, उनको लगता है बेटे पर बोज हो अब निष्टिंध हो करके ट्रिप्मेंट कर रहा है और सवा लाग करोड का बच्छा है, ज्यारा हजार से ज्यादा जनाव सदी कंदर में ने कहां, असी परसंट डिस्काउंट से दवाई देते हैं, और वो जनाव सदी कंदर में पचीस हजार तक ले जाने वाला हूँ, सब्सक्राइब से उपर हैं, उसको अब आईश्मान काड मिलेगा, उसकी हेल्थ की पूरी जिम्मेवारी, इलाद की जिम्मेवारी बारत सरकार लेगी, इसका मतलब हुआ उसको तो लाभ हुआ ही, लेकिन उसके परिवार को बहुत बड़ा लाभ होता है, कि चलो पिता जी, बहुत बड़ा जी, माँ, माता जो खर्चा होता था, वा बच्चों के लिए खर्च करूंगा, यह बहुत बड़ा बोज मैने कम कर दिया है, दस वर्स हो है, अब हमन डिसोर्स का हो, यह इंफरा सिक्टर को, मेडिकल कॉलेज मैं जवर्टेष बड़ोध बड़ोध बड़ो करिब करीब फिप्टी बन थाज़न थी, अब वो एक लाग ऐना हो गगई है, वज़ः ज़दा होगे हैं, बड़ ज़्यादा बड़ ज़जध बड़ बड़ेंगे, य्यादा सेवा होगे, अब ड़्ट्र की बढ़ेगी तो, गाउं को तक तर्रिक्मेंट की भॉस्ता हो, बजेट की बात हो, एजुकुशन की बात हो, हेल सेक्टर को हमने एक comprehensive way में आगे बड़ाया आईजी. Kerala has a huge tourism potential. What efforts will be taken to boost this tourism potential of Kerala and India? आपने बहुत अच्छा सवाल कुछा. तेकि मैं मानता हूं कि आने बाले दिनों मैं भारत के ग्रोथ में बहुत बड़ा कॉंटुबिशन तुरियम का हुने वाला है. तुरियम इंडस्ट्री बहुत फलने, क्योंके बिजाएद G20 मैंने अनुभव किया. मेरी कोशिस्ति कि G20 के द्वारा मेरे राज्यों को दुनिया के सामने एक्स्पोजर मिले. दुनिया मेरे राज्यों की ताकत देखे और इसलिए हमने G20 की 200 के करीम मिटिंगे हैं इंडस्तान के अलग अलग स्थानों पर की. तो दुनिया के लोगों के लगा यार, हिंदुस्तानिया ने दिल्ली नहीं, हिंदुस्तानिया ने आगरा नहीं, हिंदुस्तानिया ने बहुत कुछ है. तो मैंने ग्राउंड बनाने के जिसामें एक के बाद दुनिया के कोई भी देश के नेता आते हैं, तो मैं उस्टेट में लेके जाता हूँ, ताकि आपने देखा हुआ कि मैं आफरीका में एक बेटी की आख की ट्रीटमेंट केरल में करवाई थी, एक राश्पती वहां के दे बाद में उसका बहुत मैंने ब्रांडिंग किया, यपी हमारी केरल का आइरुवेज हैं, आप वहां का, जो बीमारी आपकी होती नहीं, आप यहां आजिए, तो मैं खुद एक प्रकारते ब्राह्म में एमबसेडर केरल का, बढ़ गया हुआ का आपकाता है तब, अब देख आप देखे लिए बाद में एमानता हुआ हर प्रकार में एवन टेंपल एन एक स्पुरिचल तूरिजंग आप देखे गुरू वायूर, पद्मनाष्वामी मंदीर, यहां नहीं है यह उसी प्रकारते बारत का सबसे पुराना चर्ष केरल में है, यह तूरिजिम बाद उसी अब हमारियां मार्शलार्ट, कलाराई पट्टो में, दुनिया में क्यों नहीं जाए, कताकली, मोहिनेट्टम, क्या नहीं है जी, मैं समझता हूँ तूरिजिम, मैं भी बेलनेस तूरिजिम, शाएँ केरल से बढ़ कर कोई जगा नहीं है, आज योग और आईरुवेद के इ सकता है, एक उनको लगा, कमपर्शन हो जाए, कंकि जिनकों एक बार तो केरल जाना चाहिए, यहां तक हम उसको आगे बढ़ाना चाहते हैं, बेरी कोशिस है, बढ़े है, और युवावं के साथ आपकी लगा, मोधी जी, अब जो 18 साल का बच्चा है, वो जब आप सत्ता मे अब बढ़ी अता आपका, और हाली में गेमर्स के साथ भी अपने एक, एक कन्वेंशनल ले किया, I mean, why do you think it is important, वो अप प्रमक्रिमा, एक बान लीजे, 21st century जो है, बो टेक्नोलोजी-driven है, आपको मान के चलना पड़ेगा, अगर मैं, नॉर्मली मेरा जो एज ग्रूप के व अगर मुझे सर्कार चलानी है, तो मुझे इसका प्राइमरी ओना जो होना चाहिए, फर्स्ट ने एक्स्पिरेंस होना चाहिए, अब मुझे रूटीन में किसे ने पूछा होता गेमिंग, तो मैं बच्चों को बच्चों को बढ़ा, नहीं टाइम खराब मत करो, मैं उसमें डिटेल में जाने लगा, स्टड़ी करने लगा, तो मुझे लगा कि पर्सेप्शन ठीक नहीं है, हमें इसको रिस्ट्रिक्शन देने के बजाए हमनो उसको चैनलाइज करना चाहिए, प्रॉपर वे में डाइवर्ट करना चाहिए, दूसरा, गेमिंग की दुनिया में आज ह अच्छान की लोग सबसे जादा है, लेकिन गेमिंग का मार्केट बहार के लोग कप्जय में है, बेड इन इंडिया गेमिंग के ओन हो, भारत के पास इतनी कथा हैं, इतनी चीज़े हैं, अब दूसरा गेमिंग का उपयो हमारी नई पीडी को हम संसकारीद भी कर सकते हैं, उसको हम जैसे स्कूल कॉलेजी में आजकल उनको एक प्रोजेक्ट देते हैं बच्चों को, यह तुम्हारा एसाइनमेंट है, एक हटे मा करके लाओ तो बच्चा विचारा स्टड़ी करता है, गेमिंग में ऐसा एसा एसा एसाइनमेंट दे सकते हैं, और वो अच्छे रिज करते हैं, तो मैं समझता हुआ अउसके कान लोग जुडे, ओनलाइन जुडे, कहां पर एक नदी गंदी हुए तो उसको साप ऐसे किया जाए, एक के बाद एक स्टैप करते गए, अब हो सकता है, वो उनके समस्कार बन जाए और नदी साप भी करे, तो बहुत सारी अच्छी यने अच्छी हैबिट्स के लिए, अच्छी सोच के लिए, हमें एक एहड अप दा कर्व सोचनी की ज़रोत होती है, और मैं खुद उनको मिरा उनके साथ मैंने समय भीताया, मैं जाद बनको खाज मैंने उनको कहा झाए, मैं अग्स्टूडन की तारा संभना चाथ तो भी ब फ independence. इने हम पीषिदा वाला इसान नहीं। मैं नइ चीज सिखना नयाचीज प्रहुकरना यह मेरे फितृत है अब 2012 में पहली बार मैंने पोलिटिकल लाइफ नहीं। मैं बुट इन्स फर्स परसज जिस्ने गूगल हेग राउट किया था वो गुगल हंगाउट का उस समय तो कोई पता ही नहीं था फिर मैंने एक 3D होलोग्राम्स किया था ओ देखा था मैं जब भी उसके बाद जाता है मुझे इस दुनिया का कोई राज नेता है ऐसा नहीं होगा जिसने मुझे पूछा नहीं किया क्या करते कैसे हो और बुले ये नाजगान वाली होते हैं उसमेटो कर लेते हैं यह कहसे करते हैं अब जब मैंनोको भुताय कि मेरा इतना पड़ा देश है इतनी है अबीन है करते 21 आका नमोइन नमोइन कन्हारा नमोइन म Іर फैमेल न मैं यहीं का उप्यो कर रहां इन झाल गहा अर मेरा अबी एय आया यू कुछ अपनी तरह का बेहत खास आप है इवन आपको मेरी फोटो आपके साथ कभी निकली होगी आप नमो एप पर जाकर करके यही टूल का मेरा उप्योग करोंगे और अपनी खुद की फोटो लगाओ गे तो मेरे साथ जीतनी फोटो है आपकी पिछले 30-40 साल की सारी फोटो मेरे साथ आपको मिल जाएगी तो मैं यही का उप्योग करता हूं तो मैं उसी प्रकार से देखी जी एक कंटेंट क्रियेटर से है वो भी देश के लिए बड़ बड़ एसेट होता है और ग्लोबली हो इंपक्त करेट कर सकते है और तो मुझे उनके सामरत को जानना चाही है जानना चाही है अच्छे एक बहुत बड़ी एकनोमी भी है मैं चाहता हूं देश के ग्रोथ में वो भी अपना रोल को करें और स्वाभा भी कहा है कि यह यंग जन्रसनी से जूड़ी है तो मुझे भी अपने आपको उसी उमर के लेवल पर ले जाकर कर के तया करना परता है बेश में वियाईपी कल्चर की तो बहुत लेगिसी है और आह democrisку नौटरस इसके बार में काफी बात होती है कैसे उसको खथम किया जाए आपका क्या कहना उसके बार में यह बहुत ही चुनता जनक और दुर्भाग ल्हाँ कैna क्योंकि यह व्याईपी कल्चर का ऊरिजिन जितनी मेरी समझ है, एक कॉनोलियल काल से एक परकार से जूड़ गाया, अंगरी जो के लिए एक परकार के कानू, सामाने लो जन्ता के लिए दूसरा कानू, उनका रहन से न एक, बाक्यों के रहन से न एक, उनकी जगा एक, बाक्यों के बाक्यों के जगा, उनकी गाड़ी नि हमारी नेत वन उसको झारी रखा हो अब मैं जब आया तो मैं ने पहला काम किया नो लाल बत्ति मैं एकमिने टने किया यह कोई लाल बत्ति, रेड लाइट नहीं कोगी तरो गाडियों पर फलते हैं और शायरन बजाता है जुूम जूम कर tennis क्या मतलब है, मैं गुजरात में था, मेरे सभी मिनिस्टर को नियम था, कि कोई सारे ने पे जा गए, बहुत बड़ा ट्राफिक हो, जरूत पढ़ गई तो तोड़ा हलका सा एक करके बंद करो पई, ये कौन हम बड़े बात्सा हैं, कि हम सारेन बजा के चलेंगे, देखे, मैं मानता हूं, अब VIP नहीं, मेरे लिए तो EPI है, और जो मैं EPI कहता हूं, तो every person is important, और यही हो रहा है, लाग बत्ती से लेकर हर एक्शन में VIP जहम को खत्म करने का मेरा प्रयाफ्रा है, कुछ चीजे जरूत पढ़ती है, वो तो मैं सर्टा होगे, एग दम से आप ये चाहोगे आप देश के राजपती जी ऐसे फूट पाद पर पैदल चाले जा रहा है, ऐसा तो मैं नहीं चाहूंगा, ये कोई तरीका ठीक नहीं है, लेकिन हमारा कोई अब देश के वेक्शिया से बुआ, जीमन मरन का सवाल था, COVID का, मैं भी वेक्शन ले सकना था, लेकिन मैंने अब भी बादाजी का सौरगवास शरकारी हस्पताल में हुआ, उस ते लाखरी जीवन भी जाना नहीं पड़ा, आखरी जाना पड़ एक विक्चे लिए, लेकिन वो सरकारी हस्पताल में गई, और उस दिन मैं था और आप गाड़ी में जिस गाड़ी में जा रही थी, आप गाड़ी में जीतना कर सकता हूं, मैं करता हूं, और मैं मानता हूं अब जैसे रीपब्लिक डेपरेड, वार इन्वाइटी कौन होते हैं, मैं जीवने जीवने संटर लुस्टा बनाया था, इन जीवने सबको मेरा स्पेशल गेस्ट बनाया था, मैं जाता हूं जाता तो उनको जरा ही रहता है कि पचास इट, मैं पचास इट मांगता हूं और मैं कर रहूं, उस उनिवर्सिटी के नदिक में जो जुगी जोपड़ी होती है, वहां जो स्खूल होती है, उन बच्चों को, मैं कॉन्वोकेशन में बढ़ाता हूं, शींग इस बिलिविंग, उस करता हूं, तो मेरे लिए, आप देखे, पहले स्कूल में प्रभेश के लिए, एंप का कोटा रहता हूं, मैंने खत्म कर दिया, इवन हज यात्ना के लिए जी, कोटा रहता था, बैने वो भी कतम कर दिया, हमारी पार्लेमेंट की कैंटीन, सब अगमार वाले दुनिया वर की कर दिया बैने वर के लिए टार्लेमेंट की का रहता हूं, आप पुरा पैसल देता है, तो देखिए, आप पादमस्री तेखिए, पादमस्री की तारीफ हो रही है, क्यों? आप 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 लोगों को मैं खोचता हूं जी, ये पीपर्स पादमा बना चाहिए, बना पहल जांदातर पादम दिल्ली एजाते हूं जाते हैं और जो नेताओं का परिचे रहता था उनी को जाता था हूंगे। अबदल दिया हा तो ये एक बहुत बड़ा रिफॉर्म है ये जी, तो इक बहुत बड़ाँ अटार्स है, जी आप बड़ाट और इसमाजवान की ताकत अ मोधी जी चुनाव काहिंग में इतना समय निकाल के हम से बात करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद मैं इश्यानेक को बहुत अबारी हूँ और केरल का चुनाव महतोपुन है उस समय केरल की महतोपुन चैनल से बात हो करनड़ा के बहुत बहुत अख़वार आप सब इहां आए मैंने अपनी बाते बताने का प्रयास किया है लेकिन मैं बद्दाताओं से प्रात्ना करूँगा कि ये चुनाव को सामाने न ले इह बहुत ही महतोपुन चुनाव है गर्मी बहुत है फिर भी मतदान अवश्य करें मैं सभी राजनितिक दल के कारकरताओं को कहूंगा इन चुनाव के दुनों में लेखा पत्रकारों के सबसे जादा दोर्धूप होती है सबसे जयादा फिल में दोरते हैं उन पत्रकारों को भी पुलिटिकल वरकर्स को भी मैं जुरूर कहूंगा कि बहुत पानी पीजिये इस धूप में इतना काम करते हैं अपने आपको